नमस्कार, मैं दीप्ति आज लेकर आई हूँ आपके पास कुछ सीक्रेट ट्रिक और टिप्स के साथ बहुत ही टेस्टी और यम्मी पकौड़ा कढ़ी की रेसिपी। कढ़ी ऐसी रेसिपी है जो हर प्रांत में खाई जाती है, उसको बनाने का तरीका अपना अपना है और सभी लोग इसको अपने अपने तरीके से बनाते हैं। तो चलिए आज मैं इसे अपने तरीके से आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। पकौड़े इतने सॉफ्ट और टेस्टी बनते हैं कि आप मुँह में रखेंगे और घुल जाएँगे। और एक बार आपने मेरी कढ़ी की ये रेसिपी देख ली ना तो आप हमेशा इसी तरह से ये कढ़ी बनाएँगे। तो चलिए ये मिक्स वेज पकौड़ा कढ़ी बनाना शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और अच्छा लगे तो सेव कर लीजिएगा। सबसे पहले हम बैटर तैयार करेंगे। एक कप बेसन, हल्दी, नमक, साथ में डालेंगे अजवाइन और हींग। मैंने सब्जियों की कटिंग चॉपिंग पहले ही कर ली है, तो सभी चीज़ों का मेज़रमेंट आप देखते जाइएगा और वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, वरना आपको ठीक से समझ में नहीं आएगी। और आप अगर इससे मतलब सिंपल सी ये कढ़ी की रेसिपी है, मेरे तरीके से बनाएँगे ना तो सब आपकी तारीफ़ करेंगे। तो चलिए फटाफट से बेसन को मैंने फेंट लिया है। अभी थोड़ा सा बेसन लग रहा है, पर देखिएगा कितने ढेर सारे पकौड़े बनेंगे। तो मैंने सब्जियों की चॉपिंग कर ली है और यहाँ पर मैंने डाल दिए हैं मटर, साथ में डालूँगी मैं यहाँ पर फूल गोभी। और ये सब सब्जियों के साथ आपको जो भी पसंद है आप वो ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर रफली कट किया हुआ एक प्याज, साथ में डाल दी है गाजर। और अब मैं डालूँगी यहाँ पर अदरक, हरी मिर्ची और हरा धनिया। ये तीनों चीज़ें बहुत अच्छा सा फ्लेवर लेकर आएंगी। और आलू को मैंने इस तरह से कट किया है। ये कच्चे आलू हैं और इनको मैंने महीन महीन इस तरह से कट किया है। थोड़े से मैं बचा लूँगी, जिनका मैं बाद में यूज़ करूँगी, वो आप देखिएगा। तो यहाँ पर इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये एक सीक्रेट टिप्स है आप सबके लिए कि बेसन को पहले आप फेंट लीजिए, उसके बाद उसमें सब्जियों को ऐड कीजिए, तो अच्छे से फ्लफ़ी होकर बेसन फिट जाता है और सब्जियाँ बहुत अच्छे से उसमें मिक्स होती हैं। अब मैंने यहाँ ली है छाछ, आप दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मैं यहाँ इसको छाछ के साथ बना रही हूँ। तो अभी मैंने बेसन डाल दिया है और बेसन को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर मैं इस तरह से बेसन डालने के बाद भी क्या करती हूँ, मैं जब बेसन को और ये जो मट्ठा है ना छाछ, इसको कढ़ाई में डालती हूँ तो मैं एक छन्नी की सहायता से डालती हूँ, ठीक है। तो चलिए अब कढ़ी को यहाँ पर छौंकते हैं, यानी कि उसकी ग्रेवी तैयार करते हैं। सरसों के तेल में डालेंगे राई के दाने, methi dana, ये देखिए मैंने यहाँ पर methi dana ले लिए हैं। साथ में जाएगी हींग और यहाँ पर जाएगा लहसुन। जी हाँ, कढ़ी में लहसुन जाएगा बहुत अच्छे से फ्लेवर के लिए। यहाँ पर मैंने प्याज डाल दिया है और इन सभी चीज़ों को हम सौटे करते जाएंगे।
मैंने पकौड़े में भी ये सारी चीज़ें इस्तेमाल की हैं और हम इसकी ग्रेवी में भी डालेंगे। जो भी सब्ज़ियाँ मैंने पकौड़े में डाली हैं, गाजर, गोभी, मटर, आलू, प्याज, वो सब हम यहाँ पर यूज करने वाले हैं। इस तरह से जब आप कढ़ी बनाएंगे ना, यकीन मानिए इतनी टेस्टी बनती है, आप कितनी भी ढेर सारी बनाइए वो ख़त्म हो जाती है, सभी को बहुत पसंद आती है। और कढ़ी का मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट है ये ते-, ये जो kari patta leaves डाली है, ये ज़रूर डालिए, इसी से कढ़ी में बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। अब मैंने यहाँ पर डाल दिए haldi powder, साथ में थोड़ा सा Dhaniya powder और chilly powder, ठीक है। और इन सभी चीज़ों को हम यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर देंगे सब्जियों के साथ और सब्जियों को धीमी आंच पे करके हमें पका लेना है। मैंने इस तरह से कट करके लास्ट में हरी मिर्ची डाली है ताकि ये अच्छी सी बनी रहे। और इस तरह से हरी मिर्च डालेंगे तो उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, ठीक है। और जब तक मैं वहाँ पर सब्जियों को पका रही हूँ तब तक हम साइड में यहाँ पर पकौड़े तल लेते हैं। और ये पकौड़े बहुत ही टेस्टी बनते हैं। मेरे यहाँ ये अक्सर संडे को कढ़ी बनती है क्योंकि ये नाश्ते में सभी लोग पकौड़े खा लेते हैं और जब हम लंच बनाते हैं तो उसमें कढ़ी और चावल बन जाता है। इसके पकौड़े बहुत ही टेस्टी लगते हैं। एक बार आप नॉर्मल ऐसे ही पकौड़े बनाकर देखिएगा, बहुत टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। और बेसन को अच्छे से फेंट लीजिएगा। यहाँ तेल को गरम करके फिर आंच को धीमा कर देना है। अगर आप तेज़ गरम तेल में डाल देंगे पकौड़े तो वो जल जाएंगे और अच्छे से अंदर तक जालीदार नहीं बनेंगे। तो यहाँ पर आंच को पहले तेल को अच्छे से गरम कीजिए, फिर आंच को धीमा करके धीमी आंच में पकौड़े सेकिए, इसीलिए मैंने साइड में रखे हैं। अब यहाँ पर सब्जियाँ अच्छे से पक गई हैं तो यहाँ पर छाछ और बेसन जो मैंने घोल कर रखा है वो मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ। ये देखिए, तो इस तरह से क्या होगा, एक भी गुठली नहीं जाएगी बेसन की। और जब कढ़ी हमारी बनेगी तो वो बहुत ही ज़्यादा चिकनी एकदम बनती है, बहुत ही स्मूथ सी रहती है इसकी ग्रेवी। बेसन डाल, जो बेसन और ये छाछ हमने यहाँ पर ऐड किया है, इसको डालने के बाद हमें इसको चलाते रहना है क्योंकि जो छाछ है वो तेज़ आंच में एकदम से उबलने लगती है। और यहाँ पर ये देखिए, धीमी आंच में मैंने पकौड़े भी तल लिए हैं। और ये पकौड़े मैं इतने ढेर सारे बनाती हूँ, पर आधे से ज़्यादा तो ये नॉर्मल ही खा लिए जाते हैं क्योंकि बच्चों को बहुत पसंद आते हैं और छुट्टी के दिन बच्चे घर पे रहते हैं तो उन्हें ये बहुत पसंद होते हैं। बिना किसी चटनी के आप इनको खाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो यहाँ पर मैंने पकौड़े तल लिए हैं और यहाँ पर ये देखिए, तो कढ़ी भी पकती जा रही है और मैं साइड में पकौड़े भी तलते जा रही हूँ। ये कढ़ी बिल्कुल अलग तरह की बनती है, आप नॉर्मल कढ़ी बनाएंगे ना उससे बिल्कुल डिफरेंट होती है, टेस्ट बिल्कुल अलग आता है। और यहाँ पर छाछ को ना बहुत ज़्यादा खट्टा मत लीजिएगा, मीडियम खट्टी छाछ होगी तो ये कढ़ी ज़्यादा अच्छी लगेगी।
और ये देखिए कढ़ी धीमे धीमे पकती जा रही है और बेस आप देख सकते हैं ना बैटर कितना ज़्यादा चिकना एकदम स्मूथ है, कोई लम्स नहीं है, गुठली नहीं है इसमें। और कढ़ी को एक होता क्या है, जितना ज़्यादा आप पकाएंगे और जब इसमें ऐसे बबल्स आने लगे ना, तब लास्ट में मैंने यहाँ पर नमक ऐड किया है। और कढ़ी जितनी अच्छी पकी होती है, जब इसकी खुशबू आने लगती है ना, तब ये कढ़ी जाकर परफेक्ट होती है। तो यहाँ पर मैंने इसको बहुत अच्छे से पकाया है जब तक ये बढ़िया सी पककर तैयार नहीं हो गई है। ये देखिए ऊपर ऊपर इसमें जब इस तरह की मलाई ऐसी जमने लगे ना, तब समझिए कि आपकी कढ़ी बिल्कुल पककर तैयार हुई है। क्योंकि हम इसमें कच्चे बेसन का इस्तेमाल करते हैं और कच्चा बेसन जो बेसन होता है ना, वो जब तक अच्छे से नहीं पक जाता है तब तक कढ़ी में टेस्ट नहीं आता है। तो यहाँ पर अब हम यहाँ पकौड़े ऐड कर देंगे और पकौड़े डालने के बाद भी मैं इसको थोड़ी देर के लिए पकाती हूँ ताकि जो ग्रेवी है कढ़ी की वो अंदर तक चली जाए। और ऊपर से हरा धनिया डाल दिया। तो यहाँ पर अगर आप चाहें तो कश्मीरी लाल मिर्च का तड़का लगा सकते हैं, वरना इसी तरह से इंजॉय कर सकते हैं।